दोस्तों आपने सुना होगा कि पेटियम बैन हो गया है मतलब न्यूज आ रही है कि पेटियम जो कि पोस्टर बॉय है डिजिटल पेमेंट्स का आपको मालूँ होगा इंडिया में जब आये थे यह सब यूपी आई वगड़ा तो सब लोग क्या बोल दे भाई पेटियम कर द services के अलावा भी बहुत सारी चीजे देता है जैसे पहले पर चार्ज कर सकते थे वालट में पैसे डाल सकते बिल भर सकते थे यसे कर सकते थे QR कोट स्कैन कर सकते थे पेटियम पूरा एक बैंक उब पर बैंक की तरह बवने में पास भी मिल रही थी और अपना card भी मिल रहा था, मेरे पास भी है, debit card मिल रहा था, international यूज कर सकते हैं उसको, मतब IFAC code मिल रहा था, पूरा एक bank, राइट, अब ये लोगों को loan भी देने लगा, ये लोगों को और चीजे भी टिकते भी book कराने लगा, तो paytium बहुत all-in-one solution हो गया, बहुत चारी चीज़ों का, ये loan भी दे रहा था लोगों को, पचेस जार, पचेस जार, पचेस जार, इस तरह के loan, credit पर अपना लोग उठाते थे, जो भी है, लोगों को interest भी प्रोवाइड कर रहा, क्योंकि अब bank है, तो trust भी देगा लोगों को, और अच्छे कासे interest दे रहा था, तो RBI क कुछ इसी guidelines है, जो Paytm ने follow नहीं की, और जिसके चलते, Paytm का जो payments bank है, त्यान देना, Paytm का जो payments bank है, यानि की एक full-fledged banking system जो चल रहा था इनका, जैसे normal किसी भी bank का होता है, जिसमें checkbook मिलती है, card मिलता है, सब मिलता है, अका account number होता है, FSE code होता है, पूरा same वैसा ही था, उस पे band लगा दिये, क्योंकि ये लोगों को शायद कुछ ऐसा कर रहा था, कुछ loan दे रहा था, या कोई guideline होगी RBI की, जिसे ये follow नहीं कर रहा था, और ये पहली बार नहीं होया दोस्तो, Paytm के उपर पहले बहुत fine लग चुके है, RBI के द्वारा, और और बहुत सारी banking services प investment है, तो दोस्तो हाँ, 2023 तक 8%, 6%, कुछ परसेंट तक, चाइना की एक Alibaba company है, उसकी एक और branch है, उसका कुछ पैसा Paytm में था, मतलब उन्होंने इतने लिए थे, आपको वालू भारत में ऐसी बहुत सारी company हैं, जिसमें Chinese company हैं invest कर रही हैं, मतलब Chinese company हैं directly हमारे यां आकर business नह होगे थे, तो अभी क्या बंद हुआ है, Paytm का जो payments bank है, तीन services चलती है Paytm की, पहली UPI, दूसरी wallet और तीसरी payments bank, तो payments bank है दोस्तों बंद हो गया है, फरवरी में end तक यह बंद हो जाएगा, March तक तक तो नहीं चलेगा, लेकिन इनकी wallet services और UPI services चलती रहेंगी, UPI में कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, क्योंकि वो आपके bank से partner होके चलता है, तो जो Paytm है, वो सिर्फ payments, अपने payments bank से नहीं, बाकी सारे Indian bankों के साथ मिलकर भी काम करता है, यानि कि उनके UPI services से मिलकर काम करता है, तो अगर ऐसे मैं, अगर आपका SBI का UPI से आप payment में पैसा कुछ भी ब दिक्कत नहीं है, तो कुछ चीजें हैं, जो यह हुई है, अब जो Paytm का payments bank है, या जो पूरा Paytm की authority, इनकी जो company वाले वो tweet करके बोल रहे हैं कि 29 तरीक के बाद भी चलता रहेगा, और सरकार की जो नियम है, वो हम follow करेंगे, उसका कुछ way out निकालेंगे, कोई tension वाली बात नहीं है, हम अपनी service को ऐसे थोड़ा बंद कर सकते हैं, तो ठीक है, वो कोई way out निकालेंगे, लेकिन फिलाल सरकार ने तो यही नियम कर दिया है, कि अब फरवरी के बाद इनका payments bank नहीं चलेगा, ये खबर है, अब पता है, RBI ने ये clear नहीं किया है, कि किस guideline को follow ना करने की वज़े से, या ऐसी क्या तुरूटी हुई है, जिसकी वज़े से हमने इनका payments bank बंद किया है, तो जो लोग fast tag चलाते हैं, बहुत सारी लोग क्या गाडियों में fast tag लगाते हैं, ये कुछ भी जो subscription लेते हैं, जिनके payments bank से, Paytm payments bank से खटता है, वो services सब बंद हो जाएगी, तो फिर आपका fast tag है वो सब है, या जो अपने Netflix का subscription या कुछ भी अगर Paytm payments bank से ले रखा है, तो वो काम नहीं करेगा, तो आपको अलग bank से लेना पड़ेगा, नहीं तो अपने normal SBI, HDFC, ICI bank, जो भी आपका bank है, उससे आप ले सकते हो, तो ये दोस्तों पूरी जानकारी है, अब आपको वीडियो अच्छी लगी, तो उससे लाइक करें, अपने दोस्तों को साथ शेयर करें, साबर सेक्योरिटी और इथिकल हैकिंग में ट्रॉस्ट अथू डिस्क्रिप्चिन चेक करें, 2.99 रुपीज के 3 इथिकल हैकिंग कूर्सिस है, आसान भाषा में आपको अपको